मैं architect Devendra Singh channel simply CAD में आपका स्वागत करता हूँ। इस वीडियो में हम देखेंगे एक ब्लॉक को हम एक से ज़्यादा इंसर्शन पॉइंट एक तरह से कैसे दे सकते हैं। ये एक्चुअल में इंसर्शन पॉइंट तो मेन एक ही रहता है, लेकिन हम इंसर्ट अलग अलग पॉइंट से कर सकते हैं उसको। तो कभी कभी क्या होता है कि हम जैसे कोई ब्लॉक इंसर्ट करते हैं, जैसे इस ब्लॉक का इंसर्शन पॉइंट ये सेंटर में है, यहाँ मैंने इसको इंसर्ट कर दिया, कोई दिक्कत नहीं हुई। लेकिन यहाँ अगर मैं इसको इंसर्ट करता हूँ तो ये आधा बेड बाहर चला जाएगा, ऐसा इधर आएगा, फिर मैं इसको मूव करूँगा या फिर मैं इस ब्लॉक की कॉपी करूँगा। ऐसे ही इधर तो हम किस तरह से एक ही ब्लॉक के अंदर ये एक इंसर्शन पॉइंट के अलावा दो और जगह से इसको इंसर्ट कर सकते हैं, ये हम इस वीडियो में देखेंगे। आइए बनाते हैं इस बेड का ब्लॉक। मैंने बी टाइप करके एंटर किया, ब्लॉक डेफिनेशन डायलॉग बॉक्स खुल गया ये। इसके अंदर मैंने बेड टाइप किया, पिक पॉइंट, मैंने ये बीच में पॉइंट ले लिया, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट्स, ये मैंने ऑब्जेक्ट सेलेक्ट कर लिए, एंटर किया, इसको मैंने ओके किया। ओके करने के बाद देखिए ये एक इसके अंदर ब्लॉक एडिटर खुल जाता है, जिसको कि हम अक्सर ही बंद कर देते हैं, लेकिन हमें इसे बंद नहीं करना है, हमें इसकी ही ज़रूरत है, इसके अंदर ही हमें काम करना है। इसके साथ में ये एक ब्लॉक ऑथरिंग पैलेट खुलती है, जिसके अंदर ये तीन टैब्स हैं। तो इसमें सबसे ऊपर वाला जो टैब है इसको हमें सेलेक्ट करना है। इसके अंदर सबसे ऊपर एक टूल है ये पॉइंट, तो ये Point parameter हमें इसके अंदर देना है, इसको बोलते हैं Point parameter. तो Point parameter को हमें सेट करना है इसको, और जो हम एडिशनल पॉइंट चाहते हैं वहाँ हमें इसको सेलेक्ट कर लेना है। ये मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया, इसको हम किसी भी डायरेक्शन में ले सकते हैं। तो यहाँ मैंने इसको सेलेक्ट किया, फिर मैंने दोबारा से इसको सेलेक्ट किया और यहाँ मैंने ये दूसरा पॉइंट सेट कर दिया। ये प्लॉट के अंदर भी नहीं आते हैं और ड्राइंग के अंदर विजिबल भी नहीं होते हैं ये। तो मैं इसको यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ। क्लोज़ करने के बाद हमें इसको सेव कर लेना है। सेव कर लेने के बाद देखिए अब हम इसको अंदर इसको ब्लॉक को इंसर्ट करते हैं। इस ब्लॉक को मैंने क्लिक किया, ये देखिए ये अभी जो इंसर्शन पॉइंट इसका था उसको ये डिफ़ॉल्ट ले रहा है, डिफ़ॉल्ट वहीं से इसको ये इंसर्ट करता है ये। तो ये हमने इस पर यहाँ पे इसको यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। उसके बाद हम इसमें फिर गए, फिर मैंने सेलेक्ट किया। अब देखिए इसके अंदर वही डिफ़ॉल्ट इसने इंसर्शन पॉइंट लिया है, लेकिन हमें दूसरे पॉइंट से इसको सेट करना है। तो क्या करना है, हमें कंट्रोल का बटन दबाना है। कंट्रोल का बटन दबाने से ये फर्स्ट पैरामीटर जो दिया था उसके ऊपर ही आ गया है। ये साइकिल जो करेगा ये पहले पहला जो हमने पॉइंट पकड़ा था उस पे जाएगा, फिर दूसरे पे जाएगा, फिर तीसरे पे, फिर चौथे पे, इस तरह से जाएगा। ये अगर दो से ज़्यादा होंगे तो ये इस तरह से इस सीक्वेंस में चलता है। यहाँ मैंने इसको सेट कर लिया, फिर से मैं इसमें गया, मैंने इसको सेट किया और कंट्रोल एक नंबर पे आ गया ये, दूसरे पॉइंट पे, फिर मैंने कंट्रोल दबाया तो ये इस पर आ गया। यहाँ मैंने इसको सेट कर लिया।
डैश आई करेंगे तो ये कमांड लाइन पर ये हमारे पास कमांड ऑप्शंस आ जाते हैं। इसको मैंने एंटर किया, बैड इसके अंदर डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ आ रहा है। अब मैंने कंट्रोल किया, ये एक नंबर पर आ गया। यहाँ मैंने इसको सेलेक्ट किया और स्केल फैक्टर वन मैंने एक्सेप्ट किया। उसके बाद मैंने इसको माउस के मूवमेंट से रोटेशन दे दी। इस तरह से हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए दो तरह से हम, एक तो मैंने इसको रिबन से इंसर्ट करके दिखाया, दूसरा कमांड लाइन से। और अगर हमें एक से ज़्यादा पॉइंट देने हैं इंसर्शन पॉइंट्स तो वो भी हम देखते हैं। जैसे ये विंडो है, इसके लिए इसके अंदर हमें एक से ज़्यादा इंसर्शन पॉइंट्स देने हैं। इंसर्शन के ऑप्शंस हैं वो एक तरह से बेसिक इंसर्शन Point Block का एक ही रहता है। तो इसका हम ब्लॉक बनाते हैं। इसको मैंने डब्लू किया, पिक पॉइंट मैंने ये सेंटर में इसका बॉटम में ले लिया और सेलेक्ट ऑब्जेक्ट्स मैंने ये कर दिए, ओके। और यहाँ हमने जो भी एडिशनल पॉइंट्स लेने हैं, तो जैसे मैंने एक नंबर ये लिया, दूसरा ये लिया, चौथा। इसको देखिए मैंने काउंटर क्लॉकवाइज लिया है क्योंकि autocad के अंदर पॉजिटिव डायरेक्शन काउंटर क्लॉकवाइज ही रहती है, तो मैंने उसी सीक्वेंस को इस्तेमाल किया है। इसमें वन को आप यहाँ से भी इस्तेमाल करके इस तरह से भी बना सकते हैं। थ्री थ्री को अगर हम वन ले लेते हैं तो इस तरह से भी इसको कर सकते हैं। मैंने क्लोज कर दिया इसको। उसके बाद ये डिफ़ॉल्ट इंसर्शन पॉइंट ये पकड़ रहा है अभी। उसके बाद जैसे ही मैं कंट्रोल का बटन दबाता हूँ एक बार तो ये एक नंबर पे पहुँच गया, फिर ये दो नंबर पर आ गया, फिर ये तीन नंबर पर आ गया, फिर ये चार नंबर पर आ गया, फिर ये डिफ़ॉल्ट जो इसका इंसर्शन पॉइंट है उस पर आ गया। उसके बाद फिर तो इस तरह से इसके अंदर हम साइकिल कर सकते हैं और जैसे भी हमें डिज़ायर्ड पॉइंट मिलता है उससे हम उसको इंसर्ट कर सकते हैं। इसे देखिए काफ़ी टाइम सेव हो जाता है, एक ही ब्लॉक को हम अलग-अलग पॉइंट से इंसर्ट कर सकते हैं। अभी हमने देखा कि नया ब्लॉक बनाते हुए हमने पॉइंट पैरामीटर्स दिए। इसके अलावा जो existing block हैं उसके अंदर भी हम पॉइंट पैरामीटर्स हम ऐड कर सकते हैं। जैसे ये एक existing block है, इसको मैंने डबल क्लिक किया, ओके किया और ये देखिए ये ब्लॉक एडिटर खुल गया। इस ब्लॉक एडिटर के अंदर हम ये Point parameter सेलेक्ट करते हैं और इसको हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। दोबारा से मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ ऐड कर दिया, यहाँ ऐड किया। इसके अलावा ये चार पॉइंट पैरामीटर्स इसके अंदर मैंने ऐड कर दिए। हम देखिए इस Block को इंसर्ट करके देखते हैं। ये Block ये है, इसमें कंट्रोल की को जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ, देखिए इस तरह से हम existing Block के अंदर भी Point parameter दे सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इसको प्लीज़ आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.